हेलो दोस्तों, आज हम आपको karele ki sabji बना के दिखाएंगे, वो भी बिना कड़वाहट वाली। हम हफ्ते में एक बार इसे ज़रूर बनाते हैं, क्योंकि हम जब इसे बनाते हैं तो इसमें कोई भी कड़वापन नहीं मिलता, तो इसीलिए परिवार को और बच्चों को ये बेहद पसंद आते हैं। पसंद तो आएंगे ही, क्योंकि इसके अंदर हम जरा सा भी कड़वापन नहीं रखते। हम इसको ऐसे अलग तरीके से बनाते हैं कि ये बहुत अच्छे बनते हैं और बिना कड़वाहट के बनते हैं। आज वही तरीका आपको बताएंगे। अगर आपको करेले खाना पसंद है लेकिन कड़वापन के लिए उसको नहीं खाते तो आप ये तरीका आजमा लें। क्या करना, हमने सारे करेले हैं जितने भी हमारे पास, जैसे हम आलू को छीलते हैं ना, घिया तोरी को छीलते हैं, वैसे ही हमने इसको ऊपर से छील लेना है। जितना भी ये ऊपर इसके मोटी स्किन है, इसकी छिलका है जितना भी, ये देखिए पूरा हम निकाल लेंगे। इसी में सबसे ज़्यादा कड़वापन होता है करेले का। ये देखिए एकदम मोटा छिलका इसका निकालना है। सबसे ज़्यादा कड़वापन करेले का आप जानते हो इसी छिलके के अंदर होता है। तो इसको हम पहले अलग से निकाल लेंगे और इसको ये देखिए बीच से कट करके इसके बीज निकाल के और चक्कू से इसको हम पतले पतले से इसके जैसे भी डिजाइन में आप काटना चाहे वैसे काट ले। ये देखिए इसको फिर एक बार फिर बीच में से कट करके हम इस साइज में इसमें काट लेंगे, लंबे साइज में। ऐसे ही हम जितने करेले हमारे पास है, एक किलो एक किलो करेले हम आज आपको बना के दिखाएंगे, वो भी बिना कड़वाहट के। ये देखिए मैंने पूरे इसके जितने भी छिलके हैं, इसके जितने भी छिलके हैं, ये देखिए मैंने सभी छिलकों को एकदम मोटा निकाला है। देख सकते हो जैसे हम आलू को छीलते हैं वैसे ही निकाल लिया हमने इसके। और ये जो हमने लंबे साइज में काटा है करेला, ये इधर हो गया। तो देखो इसमें फिर हम क्या करेंगे, एक चम्मच नमक डाल देंगे, इसको अच्छे से मिला लेंगे। ये हम रात को, मतलब अब रात को कम से कम कितना नौ नौ बज गए हैं, तो हम रात को इसकी तैयारी करके रख रहे हैं, तो सुबह हम इसको तैयार करेंगे। तो ये देखिए मैंने अब इसको रख के नमक डाल के रखेंगे, इसके अंदर भी, छिलकों के अंदर अंदर भी। ये देखो आधी चम्मच इसमें डाल दिया। अब सुबह तक ये एकदम इसमें पानी निकले रहेगा, क्योंकि हमने नमक डाल दिया है, आधा कड़वापन इसका निकल जाएगा। तो आगे हम सुबह दिखाते हैं आपको। ये देखिए दोस्तों, सुबह होने के बाद फिर मैंने आपको दिखाया है। ये देखो कितना इसमें से नमक वाला पानी है, ये इसमें कड़वापन निकल चुका है। और छिलकों के अंदर भी ये देखिए एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं ये नमक डालने से। तो हम क्या करेंगे, इनको दो तीन बार पानी से अच्छे से धो लेना है। इसका सारा नमक भी निकल जाएगा और जो कड़वापन है वो भी निकल जाएगा। यहाँ पे हमने लंबे साइज़ में प्याज, हरी मिर्च, लहसुन और एक कच्चा आम ले लिया है। तो तेल रखेंगे हम कढ़ाई में। इसको हमने अच्छे से धो लिया है दो तीन बार, छिलकों को भी और करेलों को भी, दोनों को साथ करके। तो अब इसको हम क्या करेंगे, इसके अंदर डाल देंगे। पानी भी इसका सारा निचोड़ लिया था, तो इसका कम से कम 80 परसेंट तो इसका कड़वापन निकल चुका है। तो हम इसको अब फ्राई करेंगे। ये देख सकते हो, अब इसको अच्छे तरीके से हम जब तक इसकी जो पूरा करेला है कढ़ाई में इसका कलर नहीं चेंज होता, जब तक हम इसको फ्राई करते रहेंगे। इसको फ्राई करने में कम से कम 10-12 मिनट लग जाएगी। मैं दिखाती हूँ आपको। ये देखिए दोस्तों, 10-12 मिनट के बाद करेला एकदम अपना रंग बदल चुका है और अच्छे से ये फ्राई हो चुका है। देख सकते हो आप, अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अब इसको हम निकाल लेंगे। 10-12 मिनट के बाद ये ऐसा ही दिखेगा, ऐसा ही हो जाएगा। तो फ्राई करने के बाद वो जो इसके साथ में मैंने मोटे वो छिलके डाले थे वो भी एकदम ख़त्म हो चुके हैं, एकदम वो सुकड़ गई है। तो तेल डाल के हमने दोबारा फिर कढ़ाई में जीरा डाल दिया, प्याज डाल दी है, ये देखिए हरी मिर्च डाल दी है और लहसुन को कूट लिया था वो भी इसमें डाल देंगे। इनको अच्छे से हम भून लेंगे प्याज को, अच्छे से इसको भूनते रहेंगे। और ये देखिए लहसुन है, ये भी हम डाल देंगे, कूट लिया है इसको हमने, आप काट के भी डाल सकते हो। अदरक हमने इसमें नहीं डाला है क्योंकि करेला भी गर्म होता है, लहसुन भी गर्म होता है, फिर अदरक भी गर्म होता है और ऊपर से फिर गर्मी भी कितनी है, इसीलिए हमने अदरक को इसमें नहीं डाला। थोड़ी सी हम लाल मिर्च डाल देंगे, इससे कलर अच्छा आ जाएगा। तो इसको हम ऐसे लगातार भूनते रहेंगे। ये देखिए प्याज हो गई है, थोड़ी भून चुकी है ये। फिर इसमें हम क्या करेंगे, ये देखिए प्याज तो अच्छे से भून चुकी है, इतने ही प्याज भूननी है क्योंकि फिर बाकी करेलों के साथ भुनेगी तो आधी हमने ये देखिए तो एक चम्मच हल्दी डाल दी है और छोटी चम्मच होती है जो उसी में हमने इसमें नमक डाला है, मतलब समझ लो कि एक चम्मच नमक डाल दिया है क्योंकि करेलों में हमने धो लिया वैसे तो नमक निकाल लिया, फिर भी बाद में चेक करने के बाद हम डाल लेंगे अगर कम हुआ तो, लेकिन मेरे हिसाब से एक चम्मच इसमें ठीक है। तो इसको हम अच्छे से मिलाएंगे।
मिलाने के बाद फिर इन्हीं प्याज में हम क्या करेंगे, जो फ्राई किए हुए करेले हैं, ये देखिए इनके जो छिलके हैं ना एकदम ख़त्म हो चुके हैं, दिख भी नहीं रहे हैं। इसके अंदर हमने मोटे मोटे छिलके डाल के फ्राई किया था, ये देखिए। तो अब इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। यकीन मानिए दोस्तों, अगर आप इस तरीके से इसके छिलके निकाल के आप फिर इसको बनाएंगे तो इन करेलों में जरा सा भी कड़वापन नहीं रहेगा। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें ऐसे। आप एक बार ट्राई करोगे तो हर बार आप हर हफ्ते में एक बार karele ki sabji खाना शुरू कर दोगे। इसको हम अच्छे से मिला रहे हैं। अगर आपको ये आइडिया पसंद आया है, ये तरीका पसंद आया है, तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना और कमेंट भी कर देना कि आप अगर ऐसे बनाते हो तो कैसे बनते हैं, अगर आप हमारे तरीके से बनाओगे तो कैसे बनेंगे। ये देखिए मैंने इसको अच्छे से मिला लिया है और 10-12 मिनट के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि करेला बनके हमारा तैयार हो चुका है। ये देखिए दोस्तों, एकदम अच्छे से करेला है जो गल चुका है और इसका सारा कड़वापन हमने निकाल दिया है। अब ये खाने लायक हो गया है, इसमें बिल्कुल भी कड़वापन नहीं है और इसमें देखो ज़्यादा तेल भी नहीं है और एकदम ही अच्छे से सूखे से karele ki sabji बनके हमारी तैयार हो चुकी है। अगर आप इसे ऐसे बनाएंगे तो हम गारंटी लेते हैं कि आपके जो करेले हैं बिल्कुल भी कड़वे नहीं बनेंगे। और बनाने के बाद आप इसको एक दो दिन के लिए भी रख सकते हो, ये ऐसे ख़राब भी नहीं होते। तो देखिए हमारे करेले बन के एकदम रेडी है, वो भी बिना कड़वाहट वाले। आप इसको ज़रूर एक बार ट्राई करें, आपके भी ऐसे ही।